पंजाबी सिंगर रैपर सिधु मुसेवाले की दरदना खत्या के बाद आज यानि 31 मैं को उनका अंतिम संसकार होने वाला है हलो फ्रेंज आप देख रही हैं सलमी बीट वल बात करने सिधु मुसेवाले की तो सिधु मुसेवाले का आज अंतिम संसकार होने वाला है और जिसके चलते उनकी हवेली के बाहर उनके घर के बाहर लोगों का जमावड़ा है कि किस तरह से उनको एक बार बस अंतिम दर्शन हो जाएं सिदुमूसे वाले के लेकिन जिस तरह से भीड उमड रही है उसमें कहपाना मुश्किल होगा कि क्या सब को अंतिम दर्शन करने का मौका मिलेगा या नहीं वेल इसके साथ ही आपको पता दे किसदुमूसे वाले कि जो ये लास्ट राइड है उसके लिए उनकी यात्रा निकरने वाली है वो उनके पसंदिता ट्रैक्टर जिसको उन्होंने कई बार अपने गानों में मैंशन किया था उसमें होने वाली है जिए हाँ आपने जबते हुए देखा और जिसके साथ ही सोशल मीडिया पर लगातार उस ट्रेक्टर की तस्वीरे सामने आ रही है कि किस तरह से उस ट्रेक्टर को सिद्धू की लास्ट राइड के लिए सजाया गया है उनका फोटो लगाया गया है और फूलों की मालाव से उनके उस पसंदिद ट्रेक्टर को सजाया गया है इसके साथ ही सोशल मीडिया पर लगातार उनके अंतिम दर्शन वाली तस्वीरे भी सामने आ रही है जिन में उनके पार्धिप शरीर को फ्रेजर में रखा गया है अंतिम दर्शन के लिए और अब कुछ ही पलों में उनका अंतिम संसकार होने और सिद्धू की इस लास्ट राइड में शामिल होने के लिए देखा जा सकता है कि लोगों का जमावड़ा अभी तक नहीं रुक रहा है लगातार लोग उनके घर के बाहर आ रही है और जानीवानी हस्तियां भी इस लास्ट राइड में शामिल होने के लिए उनके घर के ब उनकी एक फैन फॉलाइंग बनाई वो काफी जादा एप्रिशेबल है उनके फैन्स उनके चहाने वाले उनके घर के बाहर लगातार उनकी लास्ट राइड में उनके अंतिम यात्रा में शामिल होने के लिए इंतजार कर रहे हैं आपको बता दे कि सोशल मीडिया पर लगातार सिदुमूसे वाले की बचपन की तस्वीरे भी वाइरल हो रही हैं और देखी जा सकती है कि किस तरहा से सिदुमूसे वाला अपने बचपन में थे और आज 31 मई को हम उन्हें आखरी विदाई देने के लिए मजबूर हो गए हैं क्योंकि 29 मई को जो गोली बारी हुई उसमें उनकी दर्द नाख हत्या कर दी गई जिसके बाद SIT का गठन हो चुका है लेकिन फिर भी राजनीती सत्याकान में इंवाल बताई जा रही है और इसके साथ ही पार्टियों पर भी आप पार्टिय पर सवाल उठाय जा रही है और अर्विन केजरिवाल सरकार जो है सवालों के घेरे में है सोशल मीडिया पर देखा जा सकता है कि नम आखों के साथ उनके पिता उनके सर पर पग बान रहे हैं जो काली पग उन्होंने विलहाल बांधी है उनके सर पर उनके पिता ने बांधी है उनकी अंतिम यात्रा के लिए वो उनकी पसंदिता पंग थी और काले रंग को वो बहुत पसंद करते थे जब वो घर में रहते थे लोवर टिशट पहने हुए कैजूल में तो वो काले रंग की ही पंग पहनना पसंद करते थे और जो अस्पताल में उनके पिता ने उनको पंग बांधी है काले रंगी वो भी लगातार वीडियो उसकी भी सामने आ रही है किस तरह से उनके पिता उनका माथा चूम चूम कर रोते हुए विलखते हुए अपने बेटे को याद कर रहे है फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही आप देखते रहेगा फिल्मी बीट